Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं खेलों की गोल पोस्टों की मेजरमेंट्स के बारे में बता रही हूँ। एक जगह पे, जैसे कि आपको बहुत कठिनाई होती है कि फुटबॉल की गोल पोस्ट का मेजरमेंट क्या है, हॉकी का क्या है, हैंडबॉल का क्या है, water polo का क्या है, तो एक ही जगह पर मैं सभी का बता रही हूँ, जिससे आपको याद करने में बहुत ही आसानी होगी। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी competitive exams TGTPGTKVS NVS LT की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं, उन सभी वीडियोज को वॉच कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं सभी खेलों के गोल पोस्ट के मेजरमेंट्स के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे फुटबॉल की। दोस्तों, फुटबॉल की गोल पोस्ट की माप में इसकी ऊंचाई होती है गोल पोस्ट की आठ फीट, यानी कि मीटर में दो दशमलव चार चार मीटर, एंड चौड़ाई होती है आठ गज, यानी मीटर में सात दशमलव तीन दो मीटर, यानी चौबीस फीट। इसका व्यास होता है पाँच इंच, यानी बारह दशमलव पाँच सेंटीमीटर, और गोल पोस्ट का रंग होता है सफ़ेद। नेक्स्ट है हॉकी। हॉकी के गोल की लंबाई चार गज, यानी तीन दशमलव छः छः मीटर, और ऊंचाई सात फुट, यानी दो दशमलव एक चार मीटर, एंड गोल रेखा की मोटाई तीन इंच होती है। और हॉकी गोल पोस्ट के बैकबोर्ड की ऊंचाई अठारह इंच होती है एंड गहराई चार फुट। गोल के खंभे दो इंच चौड़े तीन इंच गहरे होते हैं। एंड नेक्स्ट है हैंडबॉल। हैंडबॉल की गोल पोस्ट की लंबाई या चौड़ाई तीन मीटर एंड ऊंचाई दो मीटर होती है। एंड इसके अंदरूनी गोल रेखा की गोल पोस्ट से दूरी छः मीटर एंड बाहरी गोल रेखा की गोल पोस्ट से दूरी नौ मीटर होता है। एंड छः मीटर गोल क्षेत्र रेखा से साइड लाइन की दूरी दो दशमलव चार पाँच मीटर होता है। नेक्स्ट है water polo.
water polo के goal post की ऊंचाई तीन मीटर एंड पानी में ऊंचाई नब्बे सेंटीमीटर। Goal post की गहराई दो दशमलव चार ज़ीरो मीटर होता है। water polo के पानी का ताप 25 से 26 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। एंड water polo के गोल रक्षक की टोपी का रंग लाल होता है। एंड दोनों टीमों की खिलाड़ियों का रंग नीला व दोनों टीमों की खिलाड़ियों की टोपी का रंग नीला व सफ़ेद रहता है। नेक्स्ट है पोलो। पोलो के goal post की चौड़ाई आठ गज एंड ऊंचाई दस फुट होता है। तो दोस्तों, ये था एक छोटा सा वीडियो, लेकिन आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, सभी जितने भी खेलों में goal post होता है, football, hockey, handball, water polo, polo, उस सभी का वर्णन यहाँ पे की हूँ और एक न एक प्रश्न यहाँ से ज़रूर होगा। एंड दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में सभी खेलों की मैच की अवधि एक जगह पे बताऊंगी, जिसको दोस्तों आप लोग नोट करते जाइए। एंड दोस्तों I hope कि दोस्तों ये आपको समझ में आया होगा। ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, क्योंकि मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके जिससे मैं डेली बेसिस पे आपके लिए वीडियोज बना सकूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।